नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आएए इस वीडियो में हम इन्फा इस्ट्रॉक्स का डिस्कुशन कर लेते हैं तो हम देखेंगे कि इसमें अब हमारी ट्रेडिंग स्ट्राटीजी क्या होनी चाहिए हमें इन प्राइस पे खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए और टार्गेट्स क्या होंगे उस पर हम एक नजर मारेंगे तो चर्चा शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ Intraday और Swing Trading के लिए हमारा Telegram चैनल है आप उसे जरूर जोइन करिए वहाँ पर हम Advanced Analysis के बाद Calls देते हैं और हमारे Subscribers डेली अच्छा पैसा कमाते हैं हम से भी Register नहीं है और हमारे वीडियो इडूकेशनल परपस के लिए है आप Investment से पहले अपने Advisor से जरूर कंसर करिएगा आईए दोस्तों हम Shriram Properties की एक बाद थोड़ी सी Fundamental Analysis कर लेते हैं P by B इसका केवल 1.04 है तो यहाँ पे कोई दिख करते हैं इससे लेकिन पता चलता है कि Company की आप कह सकते है शेयर में अभी Market में Positivity कम है अगर मैं Depth की बात करूँ देखू दोस्तों तो 727 करोर का Depth है 82 करोर का Cash है केवल तो यहाँ पे Company अगर के पास Depth चुकाने की आप कह सकते हैं अभी Position में नहीं है Market Cap 1400 करोर की है और Depth है 727 करोर तो यहाँ पे बहुत आप कह सकते हैं कि Balance Sheeting की काफी ज़्यादा कमजोर लग रही है Altman Jet भी कह रहा है कि Company Solvency की चांस काफी है Very Likely है Petros की स्कोर भी Average है तो यह साही चीज़ दोस्तों इस Company को आप Long Term के लिए तो बिल्कुल भी Consider नहीं कर सकते है इस चीज़ को आप लिफिज़े क्योंकि Company बरबाद भी हो सकती है Revenue भी देखिए इसका पिछले 3 साल में कम हुआ है हालांकि उसमें COVID का भी काफी बढ़ा रोल है बट यहाँ पे भी आप देखिए March 2021 में EPS इनका नेगेटिव जा रहा है ROE भी काफी कम हो गया है Cash flow from operations जरू थोरा सा बढ़ा है तो overall दोस्तों सब मिला के बस आप short term के लिए Company को Consider करिएगा क्योंकि आगे आने वाले दिलों में अगर इनकी एक दो साल में balance sheet और गरबर हुई तो अगर इस stock की price 10-15 रुपे भी पहुँच जाए तो हमें आप कह सकते है कि चौकने वाली बात नहीं होया हैगी तो इसमें दोस्तों आप 80 रुपे के पास का stop loss रखिये जो की recent का low है और हम जो targets लेके चलेंगे पहला target जो निकल के आ रहा है 92 और दूसरा target निकल के रहा है 100 रुपे के आसपास तो risk to reward ratio बहुत अच्छा नहीं है तो आप accordingly प्लैनिंग कर सकते है अब मैं एक बार पार्शवनाद developers को आए देख लेते हैं कि इनकी कैसी क्या condition चल लही है तो यहाँ पे अगर मैं देखू दोस्तों इनकी depth देखिया है इनके पास भी बहुत high depth है मार्केट कैप 1000 करोर की है टोटल डेप 33 करोर की है तो यहाँ पे देखिए जए कंपनी की हालत एकदम बुरी है तो इस टाइप की कंपनी में कभी भी long term investment कहाँ में नहीं सोचना चाहिए इनका ultimate जाइड इसको देखिये very likely यह भी कंपनी दिवालिया हो सकती है EPS देखेंगे तो आप बहुत टाइम से नेगेटिव ही चल लाहा है कभी positive हुआ ही नहीं revenue बीच में बढ़ा था फिर COVID के बाद से पिर काफी जादा downfall है ROE देखिये पिछले साल कुछ जादा ही negative हो गया था cash flow बीच में थोड़ा सा बढ़ा था दो साल फिर अभी थोड़ा सा काफी कम हो गया है तो overall इस company को भी आप long term के लिए नहीं consider कर सकते है अगर मैं इसकी delivery की बात करूं हानांकी तो वह last trading session में काफी अच्छी रही थी करी 46% के आसपास जो की इस अच्छी बात है अब आये charts पर दिख लेते हैं इस company को तो सबसे पहले मैं इसका max chart दिखना चाहूंगा की कैसा क्या picture तो देखिया यहां पर एक company एक time यह company अच्छी company हुआ करती थी तो जहां पर जब इसका IPO आया था तब यह 300 रुपे के असपास था फिर इसके बात क्योंकि company की balance sheet गरबर हुई तो इसलिए इनका आप कह सकते है stock भी गरबर हो गया तो पहला target क्योंकि बहुत छोटा है तो आपके वर दूसरी target को एम करिएगा 28 रुपीज का target 20 रुपीज का stop loss risk to reward ratio के वर 1 is to 1 का है तो personally मेरे लिए तो इसमें 20 रुपे के असपास की entry position जादा इच्छी रहेगी NBCC के बारे में देख लेते हैं Wall Street पे आटिके निकला था तो इसमें इन्होंने क्या कहा था तो इसमें इन्होंने कहा था कि PE इसका देखे तो 29.5 है PR एवरेज 18.8 है तो इनका PE थोड़ा हाई है हाई बीटा वाला स्टॉक है तो यहाँ पर यह चाही चीज़े हो गए तो यहाँ पर इनके साब से growth does not appear to be a main reason for a buy decision क्योंकि इसमें इनके साब से growth percentage इनके पास उससे बहुत जादा अच्छे नहीं है तो इनके साब से कोई बहुत जादा strong share नहीं है NBCC आप केवल swing trading के लिए इसको consider करिएगा ना कि long term के लिए recent में दोस्तों NBCC को काफी work orders मिले है तो 392 करोज के अलग-अलग जगाओ से University of Delhi से मिला है और यहां building from institution of eminence at Morris नगर है ठारा से स्क्वार किलोमेटर 144 करोज को एक ओडर इंको national hand mission लखनौव से मिला है तो यह साही चीज़ है आईए अब एक बार हम इसको भी देख लेते हैं कैसी लग रही है यह कंपनी तो यहां पे देखिए कंपनी के इच्छी बात स्कोर भी हमारा बता रहा है कि 1.26 है कंपनी की क्योंकि balance rate और सब कुछ यह लोग बहुत कुछ देखते हैं तो यह एक छोई सी चिंता वाली बात है पे ट्रोस की स्कोर इनका अच्छा है यह चीज़ अच्छी है आई अब एक बार हम इनका revenue देख ले revenue में ज्यादा गिराव हुआ है तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए ठीक था company लग रही है अच्छी बात है कि depth free company है तो उतना बड़ा issue नहीं है आप अगर यहां पर देखेंगे तो 44% की इनकी delivery रही है last time इस company का एक बार मैं max देखना चाहूंगा all time high देखिए इस company का एक बार 130 रुपे के आस यहां पर मैं trend line मनाता हूँ पहले यहां पर आप देखेंगे दोस्तों यह वाली जो trend line है यह एकदम एक resistance zone पर है तो इस पर या तो यह एक दो रुपे और बढ़ जाए अब तब position मनाईएगा वरना इसका जो position मनाने का दोस्तों बहिया time में रहेगा वो करीब यहां पर रह रहेगी क्योंकि तब आप 38 ए 39 रुपीज का आप stop loss लगा के इसमें position मना सकते है 46, 50 और 56 के targets के लिए अभी आप अगर position मनाते है दोस्तों इस stop loss आपको रखना परेगा stop loss हमको यहीं रखना परेगा 39 के पास का और हमारे जो targets रहेंगे वो 50 और 56 के targets रहेंगे तो risk to reward ratio हमारे favor में नहीं रहे गा तो यह थी दोस्तों मेरी analysis उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा आप हमें like and subscribe कीजिए हमारा motivation बढ़ेगा ताती आप हमें social media पर follow करिए trading bulls के हमारे telegram channel को जरू जोइन करिएगा काफी फाइदा होगा आपको धन्यवाद दोस्तों अपने विचा